Assalamualaikum, अगर आप भी Fast Computer Operator बनना चाहते हैं और गेंटों का काम इंटों में करना चाहते हैं वो भी Mouse के बगएर तो जी हाँ ये चीज पॉसिबल है आप लोग इसी लिखार सकते हैं सबसे पहले आप लोग Ctrl प्लास A को प्रेस कीजिए और इस कितरी है आप लोग किसी भी डाटा को या किसी भी Paragraph को Select कर सकते हैं उसके बाद Ctrl प्लास B को प्रेस कीजिए और आप लोग उस Selected Data को Bold कर सकते हैं या आप लोग उसको Notepad में PowerPoint में Bold कर सकते हैं इसी तरह गर आप लोग Ctrl प्लास C प्रेस करते हैं इसी तरह अगर आप लोग control plus E प्रेस करते हैं तो इसके जरी आप लोग किसी भी selected paragraph को या किसी भी selected text को आप लोग center में align कर सकते हैं इसी तरह अगर आप लोग control plus F प्रेस करते हैं तो इसके जरी आप लोग किसी भी particular text को find out कर सकते हैं अगर आप लोग control plus G प्रेस करते हैं तो इसके जरीए आप लोग MS Office में go to option को go to जो function होता है उसको open कर सकते हैं अगर आप लोग control plus H प्रेस करते हैं तो इसके जरीए आप लोग किसी भी data में find and replace option को देख सकते हैं और उसके साथ साथ आप लोग internet की browser history को भी find out कर सकते हैं प्रेस करते हैं तो wortong प्रेस कि जरीया अप जुस्टीफायग को अपश्टीफायग आपशन को नरौ्टा lamps जो आगे पीफे की लाइन होते हैं storecell और को साइस, अगर आप और कि अच्ठार प्रेस करते हैं तो इसके जरीय Only वी कसी बी Ctrl-L को press करते हैं Ctrl-L को press करने से आप लोग किसी भी जो data होता है उसको content को left side में align कर सकते हैं align content to the left अगर आप लोग Ctrl-M press करते हैं तो इसके जरीए आप लोग paragraph indent कर सकते हैं यनि आप लोग किसी paragraph में insert कर सकते हैं image को जैसे newspapers में होता है इसी तरह अगर आप लोग Ctrl प्लस N को प्रेस करते हैं तो Ctrl प्लस N के तरू आप लोग New Page को Open कर सकते हैं इसी तरह Ctrl प्लस O को आप लोग प्रेस करते हैं Ctrl प्लस O को तो इसके तरू आप लोग Open Option को ले आते हैं सोफसे ऑपके पास सेव फायल होती है उसको आप लोग open कर सकते हैं उसकी बात control स्की को आप बोग प्रेस करते हैं तो control प्लश पी को आप लोग यूज कर सकते हैं print के लिए mean कि आपने अगर कोई file या कोई document लिखा तो आपको अगर उसको print करना है तो आप ctrl plus p को press करें तो आप उसको print कर सकते हैं इसी तरह अगर हम ctrl plus q की बात करें तो ctrl plus q को हम लोग clear the indent की जो हमने image insert की है या जो हमने indent की है paragraph उसको आप लोग clear कर सकते हैं अगर आप Ctrl प्लस R को प्रेस करें तो Ctrl प्लस R को आप लोग जो आपका Text होता है या content होता है उसको Align to right Align content to right उसके लिए Ctrl प्लस R को प्रेस कर सकते हैं अगर हम बात करें Ctrl प्लस S की तो इसको हम लोग Save option के लिए यूज़ करते हैं या आप लोग powerpoint की file में font style को भी change कर सकते हैं इसी तरह अगर आप लोग control plus u को press करते हैं तो control plus u को हम लोग किसी भी text को underline करने के लिए मतलब कि इसके नीचे line लगाने के लिए use कर सकते हैं इसी तरह अगर हम लोग control plus v की बात करें तो जैसे हमने control plus c copy किया था control plus v से उसको paste कर सकते हैं या जो cut paste होता है वो भी कर सकते हैं v के बाद अगर हम w की बात करें control plus w से हम लोग जो हमारी open window होती है उसको close कर सकते हैं या किसी भी document को close कर सकते है close document control plus w उसके बाद अगर हम बात करें x की control plus x को हम लोग cut के लिए use करते हैं obviously mostly हम लोग cut paste या copy paste को at a time use करते हैं इसी दर अगर हम लोग ctrl plus y की बात करें तो ctrl plus y जो होते हमारा इसको हम लोग use करते हैं redo option के लिए redo से पहले आप लोग undo को समझेगा कि ctrl plus z को हम लोग undo के लिए use करते हैं में के ctrl plus z और ctrl plus y एक दूसरे के आवाइस वर्सा होते हैं इस तरह आप लोग a to z तमाम shortcut keys को use करके अपना ग्यंटो को comment में कर सकते हैं और एक fast computer operator बन सकते हैं hopefully ये वीडियो आपके लिए helpful रही होगी अगर ये वीडियो आपके लिए helpful रही हो तो इसको अपने फ्रेंड के साथ शेक कीजिए और हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए मिलते हैं ये वीडियो के साथ आला हापीज